हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र कुमार और मैं हूँ एजुकेशन विद मोटिवेशन से। जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एक इंस्टाग्राम पे पेज भी चलाता हूँ जो कि इन्वायरमेंट को सपोर्ट करता है, जिसका नाम है नीड इको फ्रेंडली। अगर आप चाहें तो आप इंस्टाग्राम पर जा सकते हैं और डाल सकते हैं need dot eco dot friendly, तो आपको मेरा पेज मिल जाएगा। तो चलिए आज हम एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं जिसका नाम है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स। तो यहाँ पे हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो बात कर रहे हैं, इससे हम ग्रीन एनर्जी को सपोर्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं पॉल्यूशन एमिट नहीं करते हैं, ये जो है कार्बन फ्री होते हैं, मतलब कि ये कार्बन एमिट नहीं करते हैं क्योंकि ना तो कोई पेट्रोल ना ही कोई डीजल इनके अंदर जलता है। लेकिन फिर भी देखते हैं कि आज बात करते हैं इस बारे में कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स भी क्या पॉल्यूशन एमिट कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं हमारे इंडिया के अंदर टाटा मोटर्स ने एक व्हीकल निकाला है जिसका नाम है Nexon EV. Nexon EV का मतलब है नेक्सॉन Electricvehicle. तो आज हम Nexon EV के बारे में बात करेंगे कि इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है और क्या ये जो है इसके फायदे हैं और क्या घाटे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं Nexon EV के स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो सबसे पहला स्पेसिफिकेशन ये है कि जैसे कि नॉर्मल कार होती हैं उसी की तरह आपकी Nexon EV होती है। सारी फंक्शनिंग वही होती है इसके अंदर, वही चार पहिए, वही खिड़की, सब कुछ वही होता है। बस छोटा सा जो अंतर है वो ये है कि Nexon EV के अंदर जो है इंजन ना होके इसके अंदर एक होती है पीएमएस मोटर, और नॉर्मल जो नेक्सॉन है उसके अंदर पेट्रोल या डीजल से चलने वाला इंजन होता है, आपको जैसा कि मालूम होगा। अच्छा, पीएमएस मोटर क्या होती है? पीएमएस मोटर होती है permanent magnet synchronous motor, permanent magnet synchronous motor. तो पीएमएस मोटर की अगर बात करें हम तो यहाँ पे ये जो Nexon EV का की जो मोटर है ये कितना पावर जनरेट करती है, कितना टॉर्क जनरेट करती है, कौन सी बैटरी से चलती है, तो इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम बता दें कि इसके अंदर जो पावर जनरेट होती है वो, वो 129 पीएस की पावर जनरेट होती है। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें इसके अंदर टॉर्क की, तो टॉर्क जो होता है इसके अंदर 245 न्यूटन मीटर का टॉर्क होता है। तीसरी चीज़ इसके अंदर जो बैटरी यूज़ होती है वो लिथियम पॉलीमर बैटरी यूज़ होती है। और दूसरी चीज़ अगर चार्जिंग टाइम की बात करें तो यहाँ पे टाटा मोटर्स ने इसके अंदर एक नई फंक्शनिंग दी है जिस जो कि फास्ट चार्जिंग की फंक्शनिंग है, जिससे कि टाटा मोटर्स दावा करते हैं कि इसको हम एक घंटा मतलब कि 60 मिनट के अंदर 10 टू 80% चार्ज कर सकते हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ अगर हम इसके किलोमीटर्स की बात करें, कितना किलोमीटर ये चल सकती है, तो नॉर्मली अगर लोगों ने इसको कुछ मतलब अच्छे अच्छे मतलब ऐसे लोग हैं जो कारों के बारे में स्पेसिफिकेशंस को पता करते हैं, तो उन्होंने भी लोगों ने प्रैक्टिकली इसको देखा है। दूसरी चीज़ टाटा मोटर्स भी कहती है कि नियरली मैं आपको बताऊं तो लगभग 240 किलोमीटर एक बार ये फुल चार्ज होने के बाद चलती है, जो कि मोर देन इनफ है अगर देखा जाए आज के टाइम में तो इंडिया के अंदर। तो 240 किलोमीटर इतना ज़्यादा भी नहीं है लेकिन कम भी नहीं है अगर देखा जाए तो। अगर नॉर्मली आदमी किसी आदमी को डेली 50 किलोमीटर या 100 किलोमीटर चलना है गाड़ी से, तो उसके लिए कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, उसके लिए मोर देन इनफ ही होगा। अगर औसत एवरेज देखा जाए तो यहाँ पे हमारे हिंदुस्तान के अंदर आदमी जो है 13 किलोमीटर गाड़ी चलाता है एक दिन में।
अच्छा, बात करते हैं इसके अंदर दो तरह के मोड होते हैं, एक होता है नॉर्मल वाला मोड, एक होता है स्पोर्ट्स मोड। तो यहाँ पर टाटा मोटर्स ये दावा करती है कि अगर आप Nexon EV के अंदर स्पोर्ट्स मोड को एक्टिवेट करते हैं, अगर आप Nexon EV के अंदर स्पोर्ट्स मोड को एक्टिवेट करते हैं तो वो 60% मोर टॉर्क जनरेट करती है। तो देखिए यहाँ पे अब जो है इसका फ़ायदा भी है और इसका घाटा भी है। फ़ायदा कैसे है कि अगर आप कहीं किसी जगह पे, हिल स्टेशन वाली जगह पे या ऐसी जगह पे चल रहे हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा टॉर्क की या ज़्यादा पावर की ज़रूरत है, तो आप क्या करेंगे, वहाँ पे स्पोर्ट्स मोड लगाएंगे। लेकिन इसका घाटा ये हो सकता है कि आप जब इसको लगाते हैं उसके बाद बैटरी आपकी जो ड्रेन होती है वो बहुत जल्दी ड्रेन होती है, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे हम बात करते हैं कि 240 किलोमीटर जो हमने बताया था डिस्टेंस कवर करती है एक बार फुल चार्ज होने के बाद, तो वो भी आपका हो सकता है कम हो जाएगा अगर आप इसको स्पोर्ट्स मोड पर चलाते हैं तो। चलिए अब इसके कुछ और स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक नए स्पेसिफिकेशन के बारे में जो कि टाटा नेक्सॉन के अंदर ही आपको देखने को मिलता है। देखिए यहाँ पे ऐसा नहीं कह रहा कि इसी के अंदर आपको देखने को मिलता है, हो सकता है कि आपके आने वाले जितने electricvehicle हैं उन सबके अंदर आपको आने वाले समय में दिखे। तो यहाँ पे जहाँ तक कि हम हमने ई रिक्शा चलते हैं हमारे यहाँ, तो उनके अंदर ये चीज़ शायद नहीं होती है। तो मैं आपको बता दूँ टाटा नेक्सॉन के अंदर ये एक बहुत ही अच्छा फीचर है जिसको हम बोलते हैं एनर्जी फ्लो। अब ये एनर्जी फ्लो दो तरह के होते हैं, एक तो होता है आपका टायर टू बैटरी और एक होता है बैटरी टू टायर। तो सबसे पहले बात करते हैं हम बैटरी टू टायर की। तो battery to tyre energy flow आपको वहाँ पे स्क्रीन के अंदर शो होगा जब आप अपनी गाड़ी को एक्सीलेट करेंगे। मान के चलिए आप अपने घर से निकले गाड़ी को लेके और आपने हाईवे पर गाड़ी को भगाया, ठीक है। तो आपके मन में है कि मैं 70 या 80 किलोमीटर पर आवर तक इसको चलाऊंगा, उससे ऊपर मैं इसको लेके नहीं जाऊंगा। तो आपने उसको एक्सीलेट किया तो उस टाइम पे आपको जो एनर्जी फ्लो शो होगा उसमें, तो वो होगा बैटरी टू टायर। मतलब इसका ये है कि आपको जो चार्ज मिल रहा है, आपकी जो गाड़ी जा रही है उसमें जो एनर्जी लग रही है वो बैटरी से निकल के आ रही है, वो टायरों तक जा रही है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ। उसके बाद मान के चलो आपने 70 किलोमीटर तक अपनी गाड़ी को लेके गए, उसके बाद आपने बोला कि अब मेरे को इससे ऊपर इसको जो है एक्सीलेट करना ही नहीं है, मेरे को जो है अपनी गाड़ी को ज़्यादा फास्ट चलाना नहीं है, तो आपने उसको एक्सीलेट को छोड़ दिया। तो जैसे ही आप अपने एक्सीलेट को छोड़ेंगे तो आपको पता होगा एक नेचुरल लॉ है, लॉ ऑफ इनर्शिया, आप जानते होंगे। इनर्शिया की वजह से कोई भी ऑब्जेक्ट अपनी स्पीड को पकड़े रहना चाहता है। तो यहाँ पे होता क्या है कि आपकी गाड़ी ऐसा तो है नहीं है कि आपने एक्सीलेटर छोड़ा और आपकी गाड़ी रुक गई, रुकेगी तो नहीं, वो बाद में धीरे धीरे जाके उस, उसकी स्पीड कम होगी, लेकिन गाड़ी चलती रहेगी। तो वहाँ पे क्या है कि पहिए तो उस टाइम भी घूमेंगे उसके, तो उस टाइम जो आपको एनर्जी फ्लो जो शो कराएगा गाड़ी में वो होगा टायर टू बैटरी। मतलब कि टायर के अंदर कुछ ऐसा फंक्शन दिया है उन्होंने, जैसे कि डायनामो की बात करें या फिर हम कोई मैग्नेटिक चार्जिंग का फंक्शन है टाटा मोटर्स ने, लेकिन वो फंक्शन ऐसा है कि वो क्या करता है कि बैटरी को वापस चार्ज करने लग जाता है। मतलब टायर्स जो है बैटरी को वापस चार्ज पहुंचाने लग जाते हैं। ये होता है आपका टायर टू बैटरी फ्लो। तो ये दो एनर्जी फ्लो होते हैं टाटा नेक्सॉन के अंदर।
जो कि काफ़ी बेनिफिशियल है, जो कि आपकी बैटरी का काफ़ी सारा जो लॉस होता है, हो सकता है उससे ही वो रिकवर हो जाता हो। अब बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। तो प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो ये चौदह लाख रुपए से स्टार्टिंग होती है और नियरली साढ़े सोलह लाख तक जो है इस मॉडल, ये मॉडल जो है जाता है। तो Tata Nexon EV जो है गाड़ी आने वाले फ्यूचर में देखते हैं किस तरह से स्टैंड बाई कर पाएगी और काफ़ी अच्छी गाड़ी अगर देखा जाए तो Electricvehicle है और सबसे बड़ी बात कि ये एयर पॉल्यूशन नहीं करेगी। तो एयर पॉल्यूशन तो इसका है ही नहीं, आप जानते हैं, क्योंकि इसके अंदर कोई फ्यूल है नहीं है जो कि बर्न होगा और कार्बन एमिशंस होंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और आपको ऐसी ही वीडियोस मैं बताता रहूँगा एजुकेशन की और मोटिवेट करने वाली। चलिए आज के लिए thank you.